नमस्कार देव भूमी के दंगल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ गरे मबाश्पी और देव भूमी के दंगल में आज बात होगी जो घंटा घर करता था शोर खड़ी ले गए शोर देव भूमी उत्राखंट में बदहाल कानून विवस्था पर सियासत लगतार गर्मा दी जा रही है कॉंग्रिस के ओर से राज में बढ़ते महला अपरात के साथ ही बढ़ती लूट चोरी डकैती के विरोध में प्रधर्शन के आ जा रहा है और उत्राखंट के पुर्व मुक पट्री से उत्री हुई है आए दिन लूट चोरी के साथ ही महलाओ पर अत्याचार पढ़ गए है कई मामलों में सत्ताधारी दल के निताओं के नाम भी सामने आये हैं वही राजधानी दहरदून की बात करें तो दहरदून का दिल कही जाने वाले घंटा घर की तार और पै बंद करते हुए जमकर विरोध प्रदर्शन भी किया है इस दौरान इस तती संभालने को मौके पर कई थानों का फोर्स बोलाए गया इसके लावार उधर प्रयाक के कुछ गाओं में बाहरी लोगों के एंट्री बंद के जाने का लोगों ने बोड लगा दिया है पहले इस पर चर्चा खास बमानों का पैंदल हमारे साथ में होगा लेगर उससे पहले एक निज़र आज किस खास रिपोर्ट पर डालिए उत्रखन की शांती वादों में अपराद की संख्या लगतार बढ़ रही है आई दिन अपरादों की बढ़ती संख्या शांती वादियों के इस प्रदेश में चिंता बढ़ा रहे है आलम ये है कि महला परादों के मामले में उत्रखन नौ पहाड़ी राजजु में टॉप पर है बढ़ते मामले सरकार की चिंता को बढ़ा रहे हैं वहीं राज की मुख्यमंतरी पुश्कर सिंग्धामी का कहना है कि उन्होंने पुलिस विबाग के अधिकारियों को कानून व कहा कि कुछ लोग लव लाइन जिहाद को अपना लक्ष मान कर काम कर रहे हैं हम अपनी बेहन बेटियों के साथ धोकन नहीं होने रहेंगे वहीं कॉंग्रिस का कहना है कि सरकार के अध्यान सिर्फ सामप्रताइक महौल को खराब करने में है कानून व्यवस्ता को सुधारने पर नहीं कि बहुत सांतिपूल तरीके से चलने वाला राज्य है सभी एक दूसरे के साथ बहुत भाईचारे के साथ रहते हैं और कोई भी अगर कानून को तोड़ेगा तो कानून उसके साथ सकती से काम करेगा हां लेकिन यह जरूर है कि उस लोग लब जहाद और लेंड ज कि अपनी बहन बेटियों को कहीं पर भी जो है ऐसा नहीं होने देंगे उनके साथ धोका नहीं होने देंगे और कोई भी करेगा तो कानूनिक प्रक्रिया के तयत उस पर कठोग कारवाई होगा जब भाजपा के महां विधायक का भाई इन्वाल है यहां आई साथ एक संपत् अपराद का ग्राव दिनों बढ़ता जा रहा है आई दिन लूट चोरी के साथ ही महलाओं पर अत्याचार बढ़ गए हैं कई मामलों में सत्ताधारी दल के नेताओं ने नाम भी सामने आए हैं यह है कि दहरादूर की पैचान कहे जाने वाले घंटागर की तारों और पैनल को चोरों ने तीसरी बार चुरा लिया है इसकी वज़े से घंटागर की घंटी बंद हो गई है इसके साथ ही पर्टन बाजार में तनाव का महौल है आक्रोशित वेपारियों ने बाजार बंद करते हुए जमकर विरोध प्रदर्शन किया इसके अलावा रूद प्रया के कुछ गाउं में बहारी लोगों की एंट्री बंद किये जाने का लोगों ने बोर्ड लगा दिया है इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंग्रिस के वरिष्ट्रे नेता हरीश रावत ने बदहाल कानून विवस्ता के विरोध में गुरुवार को हरिद्वार में विशाल पद्यात्रा करने का फैसला लिया है कानून विवस्ता किसी की खस्तों भी है और उसके खिलाब कल मैं जो है चंद्राचारी चौप से परशुनाम चौप तक हर द्वार के अंदर पद्यात्रा करने जा रहा है भारती जनता पार्टी लॉइन ओर्डर बहुत अच्छे से संबाल रही है जहां पर भी किसी प्रकार के अगर कोई घटना हो रही है तुरंत उस पर एक्षन लिया जा रहा है तुरंत जो दोशी है अरौपी है उन पर एक्षन लेकर सरकार अपना कारे कर रही है और नसीयत साफ सकती से निर्देश है, जो भी महिलाओं के प्रती गलत भावना रखेंगा, किसी भी परकार का जो जिस परकार से जो घटनाए हो रही है, उन पर सकती से हम लोग उसमें पेश आ रहे हैं, और आपने देखा कि अभी जितने भी केसी हुएं फास्ट ट्रेक में हमने उनकी क जाते हैं कि जल्द से जल्द उनका जैसे फॉरंसिक जो रिपॉर्ट्स आती हैं उसके तहत उनका जल्दी निवारन हो और दोशियों को सजा मिले। जो लोग अपने जीवन यापन के लिए कुछ भी कर जा रहे हैं। जो राज में अपरात का ग्राव बढ़ना चिंता की बात है। राज की स्थिती ये है कि ग्रामीनों को साइन बोर्ड लगाकर बाहरी लोगों को प्रवेश से रोकना पड़ रहा है। वहीं भाजपा के नेता ग्रामीनों को इस फैसले को सही बता रहे हैं। लेकिन सरकार के लिए ये चिंता की बात होनी चाहिए। सवाल ये है कि आखिर क्यों शांती प्रेयराज में कानून व्यवस्ता की ये स्थिती हुई। आखिर क्यों सरकार के तमान प्रयासों के बावजूत अपरात नहीं रुक रहे हैं। वहीं अब देखना होगा कि राज की कानून विवस्था में कब सुधार देखने को मिलता है उत्राखन टेक्स रिपोर्ट हो रहा है कार करम का नाम भी देव भूमी है और देव भूमी है चार दामों की यात्रा नज विराज्मान है और वहां पर अपर घटनाये लगतार बढ़ती जा रही है हर बार अंत vain कि बड़ी निताओं की ओर से दाविक किये जाते हैं कि देव भूमी को मपराद से बचा कर रखेंगे लेकिन अब सूचिए ना गलियों में सडकों पर महिलाओं के साथ में छंडखानी हो रहे हैं देव भूमी होने के साथ साथ परटन स्थल के तौर पर भी उत्राकंड को दे इतले हैं हम ज्यादा तर कुछ तहरों में देख रहे हैं हुं और जहां तक हम ग्रामें लाकों की बात करते हैं उस्टरा कि तो वह तक अभी तक जो इंका प्रसक्राशन इस स्थम है सर्कार का अभी भी हमारे ग्रामें पटवारी पिस्कंद हैं और पटवारी ही हमारी जो देवस्ता है उसको दुकाप पेशा से लेकिन यहां पे जो हम बहुत जादा उद्वेलिक पेश रहें समाज को उसका कारण ही इनका जो एजेंडा है आज की तारिफ में जो भार्चे जन्ता पार्टी का हार्डिंग एजे का कि ऐसी समिश्याओं का उठाएं जो उनी के लिए गले की फांस बन रही है एक मुच्चमंत्री का ये कहना कि महलाएं में कुछ परवसी के लूब जा रहे हैं लव जहाद और लेंड जहाद इस राज्य में कर रहे हैं यह बहुत ही अशूमनियां सब्द है मुच्चमंत् रहे हैं यह जो लोग आज चिला चिला कर नुमाइश लगा रहे हैं उत्राखंटी महलाओं का केवल अपने फोट के कातिर अपने जो उन्मात प्पैलाने के कातिर वो उन्मादी लोग हमारे महलाओं को तार्गेट बना रहे हैं जब की हमारी महलाओं इनकी राजनिती के ल राम से बहुत जादा लेना देना नहीं है आयोधिया के, क्योंकि यहां पे खुद रगुनान जी का मंदिर है, यहां पे हमारे देवी देख्राओं का बहुत बड़ा जो सिस्टम है, वो बिल्कुल हमारी सामाजिक तानवाना बिल्कुल अलग है, जिसके बावजूद हमारी महलाएं पूरे तोर से इनको तागती हैं, उत्तरफदेश की महलाओं को नहीं लापाए आयोधिया में, लेकिन हमारी महलाओं के लिए इनने स्पेशल स्ट्रेन लगाई और वहां ले गए, लेकिन ये बोलना कि उत्तरफदेश की महलाओं इसनी कमजोर हैं कि बहारी जो लोग आ रहे हैं, कभी रोहिंगा बोलते हैं, कभी क्या क्या बोलते हैं ये लोग और वो बहुत अस्चुरकित कर रहे हमारे महल को, ये बहुत ही अस्थोवनिया है, इस दल को जो इस तहे की राजिकी उत्राखन में पैरा कर रहा है, आपने देखा होगा अगर रुद्रफ्याग में, या हमारे पल्टन मजार में, लेकिन जब बात सलती है, किसाब ये उद्रफ्याग नगर या सल्ट में, जो दो दो घड़्ड़ाएं उदर भी हुई हैं, वहाँ कोई उन्माद नहीं होता, वो उन्माद यानि कभी भी अपराद के सो पैरामिटर्स नहीं होने चाहिए, अपरादी कोई धर्म के आज़़ार पे अपरादी नहीं होता, अपरादी अपरादी होते हैं, लेकिन ये लोग एकदम नहीं महुल कर रहे हैं, आप ही देखिये कि यहां तक जो इनके बहुत प्रभुब उच्छल कूद कर रहे हैं, जो लोग जिनको ठेका दे रखा है, उन्मा फैलाने का, वो कह रहे हैं कि घंडागर की स्वीवी, वही लोग लेके गए हैं, तो ये बहुत हसी आ रही हमें, यहां पे व्यवस्ता बहुत ही, बल्कुल देखिये ना, आप अपनी, मैंने आप से सवाल में ही कहा था, यहां प के तोर पर देखना चाहिए, भले ही वो चोटी हो या बड़ी हो, अगर आप के अहां कोई भी चीज ऐसी है, जो लोगों के बीच लोग को प्री है, तो उन्स चीज़ों को बचा कर रखना चाहिए, चली के लोट हैं यह आपके पास में, और महमान हमारे साथ में हमारे साथ प्रदेश प्रवक्ता बेजबी क्यों से बहुत स्वाङत सुरेंता का भी और लाइंडग्य राजले हो रहे हैं, लूट हो गई, चोरी डख्यादी, और अपस्न चोरी हो गई, और जिसके चलते बरे हैं, इसलिए यह मामला क्वां गडग हो गई, नि गड़ी हो गई, अब आप समझे कि किस हद तक अविवस्था है और किस हद तक प्रसाशन का डर नहीं है और क्या इस्थती हो गई है आप अपने शब्दों में ब्यान कीजिए मैं चाहती थी हलाकि आप सभी प्रवक्ताओं की बात सुन लोग आपके प्रतिक्रालू लेकिन क्यूंकि बाकी लो तो उधारन के साथ अपनी बात मैं शुरू करूंगा पहला उधारन ये खुद से ही मेरा से मुझ से जुड़ा हुआ है ये वर्स तिराननवी चौराननवी की बात है 24-95 की बात है हम लोग स्कूल पॉलेज हो के मैं पढ़ते थे और मैं तुकि एक पहड़ी सिमान जिल्ले स से आता हूं और डिस्टिक हड़कॉर्टर मैं चमोली जी लेका डिस्टिक हड़कॉर्टर है गुपिश्वार मेरा घर है तो हमारे घर के बाहर एक सड़क तो नहीं कह सकते हैं लेकिन गाओं महले की गली तो हम लोग पढ़ते थे मैं साइंस को स्टुडेंट रहा हूं देर सड़कों पर लाठियां मारते वे और सीटी बजाते वे चलते थे और जाके ठीक है लाठी मारना पुलिस का अपना साइं है बजाते वे इस तरह से हां रोज गरते और मुझे यह गटना इसलिए याद है क्योंकि पुलिस वाले जब मेरे घर के पास से आते थे तो वो लाठ इसलिए गटना मेरे मन में अभी तक बसी हूई है यह मैं तब की बात कर रहा हूं जब उत्तरप्रदेश था पारी था ठीक है था दूसरी घटना अभी उत्तरप्रदेश में वहां भी बीजेपी है बीजेपी के मुख्यमंतरी है दूसरी बार के मुछ्षवार्टी है अरूपी इंकाउंटर में मारा गया ठीक है अब हम आते हैं उत्राखन में सुल्तानपूर तो लखनाओ नहीं है ना लेकिन दहरादून तो उत्राखन की राजधानी है अज से ठीक 11 महिने पहले दहरादून में महामहिन राश्टपती का एक दोरा होता है ठीक है और उस दो आपस है ठीक इन दोनों की बीच में चंद कदमों की दूरी है इन दोनों के बीच में उत्राखन की अब तक की सबसे बड़ी ड़काटी बढ़ती है दिन दाहरे 11 बजे बलकुल और खूब सुरक्यों में भी राती है बहुत सुरक्यों में रा वह बड़े तरीके से आए जाए तो अगर हम सामान देखते हैं तो बड़ी तरीके से चीज़ों को जो हाँ पर दक्याटी जाल रहें से बहुत आसानी से कोई चेहरे पर कोई भय नहीं था कि जल्दी करो भागना है यह पुरिस ना आ जाए तो जाए यह एक मामला दूसरा मामला अभी तिसले महिने का है उपरास्तपदी का दौरा तुराखंड में होता है वह राजपती होते हैं और में हरीद्वार में दिन दहाड़े एक वजे दो लोग आराम से स्कूटी पर आते हैं और पांस करोड़ की ड़के पी करके चले जाते हैं चालीस कदम की दूरी पर पुलिस की पिकेट थी ठीक है उसके दूसरे दिन उसी जगह पर जहां पर गटना हुई है उसी छेत्र में चोटे से छेत्र में चेनिस नहसार एक महिला की चेन शींकिव जाते हैं मतलब यह क्राइम स्पॉर्ट की स्थितियां हैं यह हमारे उत्राखंड की पुलिसिंग है और यह स्थिति तब है जब हमारे प्रदेश में जो डीजीपी के चार्ज पर है एडीजी अभिनौक वाजी कभी हमने इनकी पुलिसिंग को लेकर के इनकी को लेकर के बहुत बढ़ि इनकी पकड़ रही है हमने उस समय कोई अफसार अगर अच्छा काम करता है तो उसकी प्रसंशा भी होनी चाहिए अब इनकुमार वो अफसार थे और हमने बड़ा मैसस होता था अज बड़ा अजीब लगता है कि यह वही अपने वकुमार थे तो इतना बड़ा काम किया हरद अजीब दुबार में है तब देहदुन में रहे तब क्या एक गटना बताता हो 2009 की बात है रुदुर उदमसिंगर में कुछ एक कराइं होता है बड़ा दंगा हो जाता है और उस समय के तत्कालिन मुख्यमंत्री जर्रल खनुडी साहब अभिनाव कुमार उसमें डी आजी क वापिस आजाते हैं यह एक घ्मार एफसर है और आज देहदुन की पुलिसिंग हरिद्वार जिल्ले की पुलिसिंग परवतिय जिलों की पुलिसिंग आलम यह है कि जनता यह समझ नहीं पा रही है कि वो अपनी सुरक्षा किस से करे रिशी केस में एक पत्रकार के साथ कि वो हॉस्पिटल में एंस में और आश्चर जनक बात किया है कि जो पीडित पत्रकार है इसका सर पोड़ दिया गया जिसका जबड़ा तोड़ दिया गया इसके पैर तोड़ दीगे जो हस्पडाल में एद्मिट है पुलिस ने उसी के खिलाफ आप बड़ी धराव में मु अपने जदने भी उधाराण दियो उन सब में बिल्कुल साफ उपार है कि किस तरीके से पुलिस की जो कारेशैली है वो बिल्कुल नियमों की वेरुत जारी है और यही वज़ा है किस तरीके की घटाय बढ़ रही है और कही न कहीं अपराधियों में पुलिस का जो खौफ ह वो भी कम होता जा रहा है इसी पर आगी विस्तार से अपनी चर्चा को आगी बढ़ाएंगे और प्रवक्ताओं के साथ में भी बात्षी त्रेंग लेकिन उससे पहले देवभुमी के दंगल में एक छोड़ी सब्रेक के लिए आप रोकते हैं कहीं बजाएगा फरन लोटेंग आप देख रहे हैं की नियूस ख़बरों का सार्थी प्रवक्ताओं के दंगल में आप सभी कर स्वागत हैं खास ममान हमारे साथ में लागतार पने में चर्चा को आगे बढ़ाएंगे प्रवक्ता कॉंगर्स पार्टी के ओर से उनके साथ मिजबाद शुरुबात करते हैं बीज़पी फिलहाल वसुरिता जी नहीं मौझूद है गिर्याज जी ये क्या चल रहा है विपक्ष लगातार सब को लेकर सवाल उठा रहा है कि आकर कैसे सरीकी की घटनाय बढ़ती जा रही है गरिमा जी साथ वर्सों से भाजपा उत्राखंड में सासी थे सादर साल जो स्थतियां है कानून व्यवस्ता जो आज द्वस्त लॉएंड ओर्डर जो द्वस्त बताया जा रहा है उत्राखंड का आज लगबग चरम पे हम लोग है जो आज जो स्थतियां है इस समय गरिमा जी उत्राखंड में आज पूरी तरह से पुलिसिंग जो है या इंटिलीजिंस जो इनकी अलाईयों है यह पूरी तरह से फेलिवर है आज जो घटनाय जो है अभी जो मैं अभी सुन रहा था सिम साब का एक मैं बाइट अभी सुन रहा था सिम साब कही सिकन नहीं माठे पर करिमा जी मुझे इस बात को लेके कि वाकई जो है बड़ा अस्यूर्ब मुझे होता है कि mukjya के कोई कहीं कोई सिखन नहीं है आज जो statement है उनका कि उत्राखंड जो है सांति का प्रतीक है सांति प्रिय प्रदेश है आप ऐसे statement दिये जा रहे हैं और घटना ही जो है अपना मूर्द रूप लिये जा रही है अभी कुल्दीब जी ने जो घटना अभी आपके सामने रखी आप सोची वर रिलाइंस का जो जोलरी सोरू में दिन दहाडे राश्ट्रपती जी की प्रजेंस दहरादून में करोडो रुपे की लूट हो जाती है और आज तक उन लूटेरों का पता नहीं है गरिमा जी आज तक पुलिस जो है उन लूटेरों का पता नहीं कर पाई यह प्रवतिय राज्यों में भाजपा इसको अवल दर्जे पे ले आई है इपकी उपलब दिये पहले पाएदान पे ले आई है उत्रेकंट को बलातकार के जितने इस समय जो भी हमारी माताव बहनों के साथ जो दुराचार हुआ है उसमें भाजपा के लोग सामिल हैं अंकिता ब बोले सत्तापक से क्यूं अपनी तरब से अपनी बात रखके वागई आज हम जो चाहते हैं कि जिस तरह से जो पाथ जो रास्ता इस समय अपनाएवे सरकार आज दुराचार पे दुराचार हो रहा है महिलाओं पे आज लगातार लोगातार जो घटनाएं घटित हो रही है दकेतियां पढ़ रही है आज किसी का आप सवस्वेम सोचिये आप कि ऐसे मुख्यमंत्री समय मुख्या के रूप में है धामी साब दाकर धामी उनको बोला जाता है बाजपा में जो अपने मंत्रियों को अगर बोलते हैं कि रिपोर्ट कार्ट पेस करो तो मंत्री गण जेत्र विकास सुनने हो चुका है गरिमा जी आज बेरोदारी चरम पे है आज आप ऐसे स्थियां क्रियेट कर रहे हैं रुद्प्रिया की घटा आप देख लीजिए वह सारी क्रियेशन भाजपा की है आज उप्चनाओं की तरफ केदा नाची उप्चनाओं की तरफ इस सम अपनाए ब्रमास्त्र होता है दफरत की राजनिती यह उसको अपनाए हुए होते हैं उसको पुषित करड़े का कारी करते हैं गरिमा जी आज विपक्स जो है वाकई जो आज जो इस्तितियां है इनोने क्रियेट कर रखी जूट की छलकी और छद्ब की जो राजितिये कर र बचरा है घरिमा जी हम चाहते हैं वो जाए ना जाए उसमें हम लोग इनको जगाने का कारे करें सुपतावस्ता में होते हैं सोई में इस्तिति में लोग होते हैं हम लोग इनको करन महराजी जो यससी हमारे प्रेजिडेंट हैं आज उनकी यात्रा जो थी जो वाकई समापन की ओर थी वापसी वीद्या समापन की ओर वो है कल पूजा ये पूजा अर्चनाव के दार ना धाम में करेंगे और निश्चित रूप से आप देखिएगा अगर केदार बाबा की और पद्री विशाल के अगर किरपा हुई तो हम लोग इस राज्य को जो ये लोग धूमिल कर इस राज्य की जो पहचान जो होती थी गरिमा जी वह वाकई देवताओं का वास होता है यहां पर देवता वास करते हैं इस राज्य में ये इस राज्य को किस तरफ ले जा रहे हैं आप स्वें सोचीए दैरादून में सबार्ट सिटी के नाम पर सग्ड़ों करोड रुपे आज चुका है गरिमाजी इनके मंत्रिगण इनके विधायगण बंदर बाट किये जा रहे हैं उस पैसे की आज इनका एक मंत्री आप स्वेम सोचो माननी है हाई कोड अगर सक्त टिपड़ी करता है और कहता है इसको विजिलेंस विजिलेंस इसको सौट आउट करें विजिलें समय हमारे मुख्या को करना चाहिए था जो सरकार के मुख्या मंत्री के पत्मे हैं लेकिन नहीं ऐसा नहीं करेंगे इस्तियां ऐसे बनीवी आप स्वेम सोचो इससे क्या किस तरफ यह सारा दे रही है यह सारी चीजे आप से हम सोचिए गरिमाजी ठीक है यानि आपको लग है कि सत्यां बलकुल ठीक नहीं हो और सरकार भी अगर बहतर कदम उचाएगी तो कहीं न कहीं जो पूरा मामला चर्चा में भी बहुत रहता है क्या वाकई में ऐसा होता है क्योंकि कई बार जब हम सरकार के प्रतनेधियों से पूछते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है ऐसी घटना हो रही है तो यह हवाला देते हैं कि उनके सुनते नहीं है या पुल्स के वरिश रद्कारी है फो उनकी नहीं मानते ऐसा क्यों होता है और ये जो फिलाल अपराध बढ़ रहा है इस बामले में भी मैंखमा सुनने को तयार नहीं ये स इसस के कदम उठाएं जा रही क्योंकि बतलब रेप के मामलों में ही जाने कितने गुना आगे बढ़ चुका है तो ये सारी चीज़े क्या सरकार के प्रतिनद्यों के बीच में चर्चा का विश्य नहीं रहती सर अन्म्यूट कर लिशे हैं तो यह तो यह तमाम प्रिस्थितियां पैदा होती है उत्राखंड बड़ा शांदार प्रदीश है कि पहार के लोग का शौर एकम नहीं है यह भारत देश का एक मात्र राज्य है जिसमें मात्र 13 जिले हैं और 13 जिलों के इस राज्य में दो मंडल है और दोनों मंधढलों में भायती ज慶ेना में दो अलग अलग रेजिमेंट हैं गड़वाल राइफल और कमाऊ रेजीमेंट ठीक टूरी यूनिट यहां से जाती है। जिसने जन्मानस के मन में अब डर पैदा कर गया है कि कहीं आवाज उठाएंगे तो हमारे खिलाफ भी तो नहीं हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको जो रिसिकियस वाला उधारन दिया जिसमें कोई छान भी नहीं हुई जब बात उठी तो ग्यारा बजे पत्रकार के खिलाब आप आप दर्ज हो गई आरोपी का पता नहीं था इस तरह की गटनाएं और उत्राखंड में एक बड़ी समस्या क्या हो गई ह कि यहां चोटी शोटी विधानसवाय हैं लोग सिर वक्ति विधानसवाह क्यहीं तो मालूम है कि बρात सवा में दिया कोaty Tam नहीं आंक हमनसी है नव और त्रुंद आप मंतरी पत खासर कर लिए खिंए यहां लग्यां। जब यह सारी चीज़ें होंगी तो जवाब देही किसके प्रती होगी है आज अगर उत्राखंड में देहरादूर में परिटन बाजार में एक इस्तिती पैदा हुई तो यह किसकी गलती है हम भी उस बाजार से गुजरते हैं हम भी वहां से सामाल लेते हैं हमारे परिवार के सामाल लेते हैं बहुत दिक्कत होती है और चूंकि हम पत्रकार है तो थोड़ा सा एक दिश्चिकोंड यह भी रहता है कि अगल वगल देख लें भाई अब्जर्व करें कि बैवस्थाई किस तरह की है ठीक है पुलिस नहीं दिखाए देती है भीड में और वह बाजार चू कि वहां पर आ रखे हैं वो कौन है निजु सामान बेचने अ रहती है एक हमें समझने की जरौत उत्राखंड भी भारत में है उत्तर परदेशी भारत में है दिली भी बारत में है तमाम राज्यों से मिलकर के यह राज्यों गांशंघ भाई छीक राजीों के बिना पडोसी तो महला अच्छा होता है करोनी अच्छी होती है पाफ पोडोस अच्छे रहते हैं लेकिन वही अच्छा पडोसी अगर घर में घुज आए तो ठीक है एक दिन रात का डिनर भी हो जाएगा लेकिन उसके बाद अगर वो लगातार आने लगे और चीजों को परिसान करने लगे तो उसी पडोसी से हम क्या करते हैं पीछे चुड़ाने कोशिश करते हैं संबंध खराब होते हैं वही इस्तिक्यां यहां पर बन गई गलतियां जो प्रशासन की हैं जिल्ला पुलिसीं की हैं वेरिफिकेशन आज अच्छे लोगों की वज़े से इन बुरे लोगों की वज लगता है वैसे बुरे लोग जो होते हैं वो अच्छे लोगों को समाच में दर खिनार कर देते हैं उनको वहां से किनारे कर देते हैं वही से हम देख रहे हैं जो चीजे होनी चाहिए मैं एक खोटी से अधारण के साथ अपनी बात रखूंगा उत्तर प्रदेश कई मामलों प्रदेश कर देखा जाए तो भास्पा के टाइम पर तो सारी पुलीस वर्ति नहीं हुई यह पहले से पुलीसिंग चलिया रही है लेकिन जब वहां का नित्र तो जिस तरह की का है उसने पूरी पुलीसिंग को टाइट करके रखा हुआ है एक चोरी होती है और आपर आज पूरी की पूरी चौकी बदल गई उत्रा खंड में इतनी बड़ा दाका होता है थाना चौकी तक नहीं बगली गई vet. इस परती उसी दर्टील करती घाना भी बनती और वैसा ही भैअप राधियों में भी बनेगा कहीं अगर आप सरक्शन लेंगे परदेश में आज अगर आप समय जायत है के अघर आप गाम करते स्क्रहते हैं तो इतनी इतनी नजीर पहले पूल्श पेश कर चुकивать कि आपको वाकाई मेंटर लगेगा इस तरीके के हरकत करने से पहले किसी भी ऐसे अपराद को अवोइड नहीं किया जा सकता ठीके बहुत अच्छे बहुत अच्छे उधारन आपकी ओर से दिये गए कुल्दीव जी चले ठीक आगे बढ़ते हैं सुनीता विद्यार्ती जी हमा किसी विपक्षी दल के नहीं किसी भी प्रवक्ता के नहीं किसी के भी नहीं है किसी पत्रकार के नहीं है इन पर तो विश्वास करेंगे ना मैं नो गुना मुझे जितना याद आ रहा है रेप के मामलों में व्रथी हुई है डकैती हो दंदहारे आप कहां पर डकैती होती है गलियों में जा रहे ही लड़कियों के साथ में छेड़ छाड़ हो जाती है प्रदेश को हम देव भूमी कहते हैं और परटनस्थल के नाम पर देश दुनिया के लोग यहां पर आते हैं कई चीजों के लिए मशुहूर है उत्तराखंड क्या ऐसे बचाएंगे उत्तराखंड क कि इज़त को हम क्या कर रही है पोलस आपके जी गरीमा जी देखिए जस प्रकार सी यह घंटा घर की जो चोरी का मामला है यह सामने आया है बहुत ही गंभीर विशे है क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि घंटा घर कोई चोटी मोडी चीज नहीं है आपने देखा कि जब और यहां पर मैं आपको बता दूँ कि 1948 में स्रोशनी नाइडू जी के माध्यम से इसका पूरा उधाटन हुआ था और यह बड़ा यूनीक परकार का एक ऐसा घंटा घर है जो सिक्स फेसीज है और सिक्स क्लॉक्स उसमें है लेकिन जो अभी आप देख रहे हैं कि मैं परकार से चारों तरफ कैमराज हैं उसके बावजूद अगर चोरी हो जाती है तो देखें यह बहुत गंभीर विशय है कहीं ना कहीं लॉइन ओर को जिस परकार से यह चैलेंज किया जा रहा है विभिन आयामों से यह बहुत गंभीर है और यहां पर देखें क्योंकि पहले कभी यह चीजें हुई नहीं हैं तो हमें देभूमी उत्राखंड में जब ऐसी वारदाते सामने आती हैं तो हमको लगता है कि हम लोग अपने परदेश में हैं या नहीं हैं क्योंकि बाहर तो हमने कई बर हम डेली जाते हैं कई एंसी आर में जाते हैं तो कई बार ऐसी के मामले आ रहे हैं और महिला सुरक्षा को लेके तमाम इंतजाम होने के बाद भी यह बिलकुल जैसे नेगी जी कह रहे थे कि अगर उत्तरप्रदेश की बात होती है तो वहां पे एंकाउंटर हो जाते हैं यह गवस्ताओं को चैलेंज करना और इस तरीकी की चीज़ है क्यों चोड को पकड़ा और डारेट शूट आउट कर दिया अगर आपने उनके इस बात को सुना तो बहुत हलके में लिया मुझे लगता है वह उदारण था और यह बताने की कोशिश की गई कि देखे किस तरीके की कारेशाली रहती है कुल्दीब जी कुछ कह बिन आपनी बात को करें मतलब आपको समझाने करें मैं एक बार चाती हूँ उनको सुन लें आप फिर अपनी बात को पूरा करें देखिए गरीमा जी देखिए मैं कुल्दीब जी के भाव से भी अगरी करती हूँ लेकिन अगर हम यह सोचे हैं कि धामी जी रातो रात योगी जी बन जाए तो यह हम सब के लिए पॉसीबल कैसे होगा आप खुद बताईए आपका बिल्कुल नहीं यह कहने का ना तो भाव था ना ही इसको कहने का कोई मकसद है योगी जी भी आपके उत्तरगंड राजी से ही उनका विशेश नाता है वह वहीं से है बात कहने का मतलब यह नहीं है लेक मुत्रप्रदेश में अप राधू का अंकड़ा कुछ और ही रहता था बिल्कुल बिल्कुल वहीं मैं कह रही हूं कि देखिए यहां पे वहां तो माफियों का जिस प्रकार से जो जमावडा रहता था तो वह वारदाते भी दिमाद में कहीं न कहीं रहती थी लेकिन हमारे उत्राखंड में कभी इस प्रकार की घटनाएं नहीं हुई तो हमें सुनने में बहुत अटपटा लगता है यहां रेप हो गया यहां ऐसा हो गया तो एक निश्यत रुप से खौफ रहना चाहिए और यह जरूरी हो गया क्यूंकि माफिया जो है वो इस कदर मेरे को लग रह उन्हों ने उत्राखंड को बनाया है तो यहां पे रोक रगी बहुत आशिक है आप सॉफ्ट कॉर्णर यह हम कह सकते कई बार तैसी भी खबर सामने आते कि दोसरे प्रदेशों के माफिया बाग कर उत्तराखंड में चप जाते तो आप अपनी पुलिस को इतनी सक्ति क्यों कुर्म ने शिखाते हम यह नी कहा है कि धानी को यह गईरना है लेकिन कम से कम पूलिस की काल है तो यह की की पूरा कर लीजीगा एक बडिग्र सुझ वह क्या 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 आथ कुछ उदारानों के साथ क्या आज मैं कोई वात अपनी तरफ से एक पद्रकार के रूप मैंने जो देखा है इस राज्य में मैं उसी बात को रख रहा हूं सारी चीजे फैक्ट है मैं कोई विसलेशन नहीं दे रहा हूं ठीक है उत्राखंड में मैं देहरादुन की बात करता हूं एक IPS हुए डॉक्टर सदनन्द आते हैं ठीक है सबसे ज़्यादा के सॉल्व हुए इनके टाइम पर सबसे ज़्यादा रिस्पॉंस रहा इनके टाइम एक IPS हुए निवेता खुगरे थी ठीक है सबसे ज़्यादा क्राइन और सबसे इनके साथ साथ रेकवरी 70% से उपर की रेकवरी इनके टाइम पर रही ठीक है एक IPS हुए अरुन मोहन जोषी पुलिस टाइड रहती थी एक IPS वए केवल खुराना यह ज़्यादा पुराने नही को ना रहा है अरे यार वो कप्तान ना क्लॉक टावर के पास मिटिंग लेने के लिए और रात को धाई बुझे दो धाई बुझे कप्तान वहां पर घंटागर में आकर के सेट पर कह रहे हैं कि मैं यहां पर हूँ रिस्पॉंस टाइंच करने के लिए पुलिस किती तरह पहु कि एक अधिकारी गंटागर पर कड़ा नहीं देखा एक अधिकारी नहीं देखा है मैंने मैं रोज उस रास्ते से बुझारता हूँ कि मिरा राष्ता ही वही है तुट आप मुझे यहां पर सरकार की प्रवक्ता है बाच्पा की परवक्ता है देहरादूर में कि यह नहीं है कि एससपी जिले के कप्तान क्यों नहीं फिल्ड में आ रहे हैं बलकुल इसको अब सुचे ना लगाम लगाने वाला ही कोई नहीं है कि कहीं कप्तान साब आ जाए और ऐसा नो में सस्कंड हो जाए जूटी पर होते थे यहां गस्त देखने को नहीं मिल रही है आ वरना रात को कई बार हमें पुलिस के हुटर की आवाग सुनाई देती थी तो यह ग्रहता था कि अब मन में की अत्ता चलो आज की डिट में गरिमा अगर मैं यहां आपके सुडियों में बैठ करके मैं इस डिबेट कर रहा हूं तो अगर देहरादून के सबसे हाट आट सबसे बड़ी बात एक वेस्ट लाका भी ऐसा नहीं है कि कोई सबसे डर है कि कई मेरा घर सुरक्षित है या नहीं है बलकुर घंटागर में यह हो सकता है मेरा घर सुरक्षित है या नहीं है मैं इस डर में हूं लूगी आपने अभी जो बाते कहीं न कि यहां पर कई सारे ऐसी चीज़े हैं जो जम्मदार है उपद खाली तो ये काम करना तो सरकार की अभिसक्ष नहीं कर सकता तो विपक्ष की बढ़ रहे हैं और सरकार कुछ नहीं कर रहे हैं कि है right married गरिमा जी सबसे बड़ी बात क्या है कि इनके प्रवकतागर्ण हो चाहे इनके लेडरिशिफ हो वह क्लेरिफिकेशन पर क्लेरिफिकेशन तिये जाते हैं और साथ मैं सवालों से बचने की कोशिश करते हैं प्रवक्तग क्याँ अज सारी बाते मधी गुमाफिरा के हो रही ऑज इस्ति ये है प्रदेश में साथ अरवर्थों से आप सासित हैं भाजपा रूल कर रही है सवार जो बनते हूं भाजपा से बनते हैं करेंबा जे अगर लॉयंड लॉयंड ओर्डर की बात हो रही है कानून ब्योस्ता अगर वाकई द्वस्त बताई जा रही है विपक्स के द्वारा ये कॉमन मन भी इस बात को बोल रहा है जो सारी चीज़े विजबल है दिन दहड़े डखेतियां हो स्वें सोचुआ आज अगर मैं कह रहा हूं आप से कि नौ राज्जियों में नौ परवतिय राज्जियों में पहले पायदान पर भाजपा इसको महिला अपराप में लिया है इस राज्जिय को और सांति प्रिया और सांति का प्रतिक इसको मुख्या बता रहे हूं मुख्या मंत्री बता रहे हूं राज्जिय के है कि राज्जिय वाकई जो है यहां पर तो देवता लोग वास करते हैं वाकई देवताओं का वास है इस राजिये में लेकिन भाजपा से सवाल इसलिए बनते हैं कि आज जो महोल जो आज creation है सारी आप देखिए आज सारी ब्योस्ता द्वस्त हो चुकी है पुलिसिंग की स्थिती क्या है आप देखिए आप क्या महोल है अभी जो कुल्दीप चीफ सवाल रख रहे थे बात रख रहे थे कि कोई अधिकारी नहीं दिखता है घंट अगर आप सोचो हाट ओफ सिटी संटर प्लेस है वो गरिमाजी अगर यह घटना है अगर वाकई हो रही है देखिए जो हो रही है वाकई पैक्टिकली सब कुछ हो रहा है दिख रहा है तो आप स्वेम सूचिए सरकार इस प्रदेश को कौन सा पाथ कौन सी दिसाइस को दिखाए जा रही है क्या महोल इनों ने बना दिया है आज प्रदेश विकास सुनने की स्थिती में है आज कोई प्रोग्रेम अगर है कोई अगर स्टेट प्लांट से कोई इंप्लिमेंटिशन की तरफ नहीं है कहीं आज वाकई अगर यह विपक्स के दौरा सवाल खड़ा किया जा रहा है कि बे अगर सरकार वाकई साथ वर्सों से सासित है तो यह सवाल बनते हैं अगर हम लोग कहते हैं दो और साथ के बीच का पंडित दारणदेत तिवाडिदी का जो कारेकाल था उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर मिला है इस प्रदेश को शिटकुल मिला है तो वाकई प्रेक्टिकली उ समय इंफ्रा खड़ा हुआ था मिचले कहते हैं इस पार आज जो महोल है अज जो स्तियां है जो इंडिकेट कर रही है आज रुद्र प्रिया रुद्र प्रिया की जो घट्टा है गरिमा जी आज केदार्णाची में उप्चुनाओं होने जा रहा है आज जो क्रेशन करने देगी यह निश्यत रूप से बाज कॉंग्रेस पार्टी विपक्स करूप में अगर है तो एसम्बिली में जब डिवेट हमारे जितने भी एसम्बिली में डिवेट में पार्टिसिपेट करते हैं विदाएगण वो भी इस बात को पुरजोर तरीके से रखेंगे कि र चीज को सुन रही थी तो यह बड़ी बात है कि मैं कैसे आप कह रही है कि हम पहले बात तो ने आपने पहले जवाब में उनकी बात को पकड़ा कि भाई दामी जी योगी जी नहीं बन सकते ठीक है लेकिन क्या यह भरे जा सकते जब सोची एक जिम्मदार व्यक्ति जवाब दे व्यक्ति की तैनाती ही नहीं है तो उसके लिए जिम्मदार भी कौन है अगर आप सही तरीके से आज आप यहाँ पर बैठ कर कह दे कि हम इस मामले में एक्शन लेंगे लेकिन किस पर लेंगी यह भी तो बड़ी बात है ना है देखिए मैंने सिर्फ लेक्तितों की बात की थी लेकिन कारे परणाली निश्यत्रूप से कड़ी कड़ाई से हम लोगों को आगे हमने इन चीजों को रखा है और मानी पुशकर सिंग धामी जी भी ऐसी धाकर धामी नहीं है जहांपे भी देखिए वारदाते होती है हम ल ही है देखिए जी यहां पर एसेश पी है और उनके अंतरगर्च सारी जो पुलिस होर से वह बहुत अच्छा काम कर रही है लेकिन जिस परकार के माफिया चैलेंज दे रहे हैं और जो इस तरीके के जो माफिया है उनके लिए हमें स्मार्ट पुलिसिंग करना बहुत जादा जरूरी है और मजबूती के साथ मीं सुरक्शा देना हमारा कारे है और हमारी सरकार सुरक्शा देने के लिए हमारी प्राइटी है यह लेकिन यहां पर यह चीजें मढ देना कि आप आपकी वज़े से यह नहीं हो रहा है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है देखिए करता है कि हमारी जो पुलिसिंग डिपार्टमेंट है वो पुलिस डिपार्टमेंट है वो किस तरीके की पुलिसिंग शेहर के अंदर कर रहा है और यहां पर कोई भी किसी प्रकार का माफिया हो बक्षा किसी को नहीं जाएगा जो भी यह सोचें कि हमारे यहां पर आके तो यही जवाब देता है और दूसरी बात यह और दूसरी बात यह और दूसरी बात यह कि अभी आपने कहा ना कि हम पर आरोप मर दिया गया यह आरोप आप पर नहीं लगाया जाएगा क्या कॉंग्रेस से हम पूछे कि गटनाएं क्यों बढ़ रही है क्या कॉंग्रेस से हम पूछे कि आपकड़े अपराद के क्यों बढ़ रहे है गलत बात है यह नहीं करना चाहिए कि उनके वक्त पर इतनी गटनाएं होती थी आप NCRB कि उस आखड़े पर कुछ बोलेंगी, मैंने का न 9 फीसदी रेप की गटनाय बढ़ी है उत्राकंड में, उन्होंने की उनकी प्रमोशन की जगरा उनको डिमोशन में लिए तो ये राजनीती से आगे बढ़ी है, आप के रहे हैं कि उनके वक्त पर इतनी घटनाय थी, मैंने आपको आखड़ा एक बताया हो और पहले ही कह दिया था कि NCRB का ना कि कॉंग्रेस का या किसी पत्रकार का जो आपको पक्षकार लगता हो, तो उसका आखड़ा नहीं है, मैं आपको एक एक एक्सापल दे रहे थी, और चोर भी चोड़ी करेगा ना, डकैती डालता है उस वक्त ये नहीं देखता कि आप BGP से हैं या कॉंग्रेस से हैं, तो इसमें कम से कम उत्तरकंड के नागरे कोने किनाते भी आप ये बात करिए यहां पर सर्फ BGP की परवक्ता के तोर पर आप बोल रहे होंगी इस कानल पर, लेकिन घटनाएं सब के साथ हो सकती हैं हमारा कारे है कि कहीं पर अगर पुलिस का कमी कहीं पर नजर आती है, हम उसको दुरुस्त करें, वहां पर नैचरली अगर कोई थाना इतना capable नहीं है कि चोरों को पकड़ सके या घटनाओं को अपने इर्द गिर्द होने से रोख सके, तो हमें उम्मीद यही है, जल से जल से हमारे साथ जोड़ने के लिए चर्श्रा में आने के लिए अपने बात रखने के लिए देवुमी के दंगल में आज हम बात कर रहे थे, बढ़ रहे अप राधों को लेकर क्योंकि जिस तरीके से घंटागर की घड़ी और उसके पार्ट शोड़ी हो गए, उसके बाद लगा क्योंकि हम रहे जाए आज हम रहे खयाta हम ऑगार के लिए हारा के दिए रह वे रगएागर को भाता के बाताव का बाता है मैघ।